हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम आप सबका। मैं आसिफ इकबाल, आपका फिजिक्स टीचर, स्वागत करता हूं इस नए वीडियो में। आ, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग MAGNETICS नाम की यूनिट पढ़ रहे हैं और इसकी पा-, इसके पांच लेक्चर मैं ऑलरेडी रिकॉर्ड करके आपको दे चुका हूं, है ना, तो आप तक पहुंचा होगा। जिन लोगों ने अब तक नहीं देखा है वो ज़रूर से देख लें। कॉन्टीन्यूटी मेंटेन रखिए, तभी आपका फ़ायदा है। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आज LECTURE 6 है हमारा। आज मैं उससे आगे बात करने वाला हूं आपसे, तो शुरू करते हैं। और, अ, आप सब लोग जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अनुशासित होकर के बैठिए। मैं बार-बार कहता हूँ, डिसिप्लिन होकर के बैठिएगा। सामने होना चाहिए आपके पास में टेबल चेयर, आप टेबल चेयर पे बैठे हों, आपके पास नोट्स होने चाहिए, आपके पास में आपकी मॉड्यूल भी होनी चाहिए। अगर फिजिकल फॉर्म में है तो अच्छी बात है, नहीं पीडीएफ फॉर्म में है तो पीडीएफ फॉर्म में होनी चाहिए, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं, राइट। तो हम लोग जो टॉपिक पढ़ रहे थे वो क्या पढ़ रहे थे उसे देखते हैं, राइट। चलिए आइए, आ, हम लोग पढ़ रहे थे ये टॉपिक। पहले तो हम लोगों ने जो पढ़ा था, याद होगा आपको, फोर्स ऑन चार्ज पार्टिकल पढ़ा था एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में। यहाँ पर हमारे पास जो फोर्स आया था वो Q V B sine theta आया था, आपको याद होगा। और फिर हमने ये पढ़ा था, कुछ पॉइंट्स मैंने आपसे कहा था बहुत इंपॉर्टेंट है, उसे याद रखिएगा, किस तरीके से क्या होता है वो सारी चीज़ें लिखी हुई है, मैंने बता दिया है आपको। ट्रेजेक्ट्री के बारे में बातचीत हो रही थी, यानी कोई चार्ज पार्टिकल अगर किसी मैग्नेटिक फील्ड में जाता है, यूनिफॉर्म में, याद रखिएगा यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में अगर मूव करता है तो उसका पाथ कैसा होने वाला है, उसके रास्ते की शक्ल कैसे होने वाली है, हम लोग उसके बारे में बातचीत कर रहे थे। मैंने आपसे तीन केसेस बताए थे भाई और बहनों, आपको याद होगा। केस नंबर 1, जब वो मूव करते हुए 0 डिग्री या 180 डिग्री पे एंट्री करता है, कितने पर? 0 डिग्री या 180 डिग्री पे, तो हमारे पास पाथ कैसा आया था? स्ट्रेट लाइन आया था। अब हम बात करने जा रहे हैं जब 90 डिग्री पे कोई चार्ज पार्टिकल का एंट्री होता है। आज मैंने बोर्ड का कलर चेंज कर दिया है, वाइट था मैंने ग्रीन कर दिया है, ठीक है। परिवर्तन प्रकृति का नियम है तो प्रकृति के नियम का पालन कर रहा हूं मैं, ठीक। तो चलिए अच्छी बात है, कोई इशू नहीं है। अब हम लोग बातचीत करने वाले हैं केस 2 की, right. We are going to talk about case 2, ठीक। सभी लोग कॉपी पेन लेकर के बैठिएगा, है ना, और कुछ कुछ चीज़ें नोट भी करिए तो आपको फायदा ज़्यादा होगा, ठीक। <clears throat> केस 2 में हमारे पास जो थीटा है दैट इज व्हाट, 90 डिग्री।
वो कितना है? 90 डिग्री है, कोई शक वाली बात नहीं है। यहाँ पर मैं आपके सामने मैग्नेटिक फील्ड बनाऊँगा और मैग्नेटिक फील्ड में हम वेलोसिटी जो होगी, चार्ज पार्टिकल को जो मोशन देंगे वो बी के परपेंडिकुलर देंगे। पहले हमने बी के अलोंग और बी के अपोजिट दिया था, अब हम बी के, बी यानी मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर देंगे। ठीक, चलो जी आइए करते हैं। सबसे पहले हम मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं और मैग्नेटिक फील्ड बनानी कैसे है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बनानी है तो आओ जी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं। ये लो, ये है मैग्नेटिक फील्ड जैसा कि आप देख पा रहे हैं। कैसे है समझ में आ रहा है इसका डायरेक्शन? कुछ पल्ले पड़ा है कि डायरेक्शन कैसा है? इसका डायरेक्शन है perpendicularly inward to the board, इस बोर्ड के अंदर परपेंडिकुलरली, ये बी। ठीक, ऑल राइट। और बनाना चाहो और बना लो, लो भाई थोड़ा सुंदर सुशील लगेगा तो और बना लो, ये लो। अब हमने क्या किया कि एक चार्ज लिया, ठीक, हमने क्या किया, एक चार्ज लिया। उस चार्ज को, अब कोई भी चार्ज हो सकता है, आप निगेटिव चार्ज ले लो, पॉजिटिव चार्ज ले लो, चाहे जैसा भी चार्ज ले लो। ये लो चार्ज, चार्ज भी वाइट ही हो गया, ये लो निगेटिव चार्ज लेते हैं और इसको मैंने इस तरीके से वेलोसिटी दी। तो आप सोच के देखो कि बी अंदर है, बी अंदर है और वी आपने यूँ दिया, ठीक, चाहे मैं यूँ देता चाहे मैं यूँ देता, कैसे भी देता, किधर भी देता, ये बी के परपेंडिकुलर होता। तो मैंने बी के परपेंडिकुलरली we रखा है, यानी थीटा 90 डिग्री है। अब आप जरा गौर करो, जब ऐसा होता है तो क्या-क्या होता है याद करो। सबसे पहली चीज F M perpendicular to V होगा, ठीक, स्पीड क्या होगी, कांस्टेंट आएगी, ठीक, काइनेटिक एनर्जी में चेंज क्या आएगा, जीरो आएगा, पावर डिलीवर्ड बाय फोर्स क्या आएगा, जीरो आएगा, वर्क डन बाय फोर्स क्या आएगा, जीरो आएगा। इसकी चर्चा हम लोग पहले ही कर चुके हैं कि ये सब जीरो आने वाला है भाइयों बहनों, सही बात है। इसका मतलब अगर आप इस पूरी चीज को देखें तो आपको समझ में आता है कि इस पे लगने वाला जो एफ एम है, it is just like centripetal force. याद करिए सर्कुलर मोशन याद है कि नहीं याद है? अगर जो लोग सर्कुलर मोशन नहीं पढ़े उनके लिए तो बहुत बड़ी समस्या है, है ना। तो लेकिन सर्कुलर मोशन जो लोग पढ़े हैं याद होगा तो बहुत ईजी है। सर्कुलर मोशन में मैंने आपको पढ़ाया भी था कि जो, अ, एक जो फोर्स, सेंट्रीपिटल फोर्स होता है वो स्पीड नहीं बदलता, सिर्फ वेलोसिटी का डायरेक्शन बदलता। तो इस पे जो एफ एम लगेगा, Magnetic Force जो एफ एम लगेगा वो एफ एम ही सेंट्रीपिटल फोर्स की तरह काम करने वाला है। अब एफ एम का डायरेक्शन किधर होगा? ये सब, ये सब खूबियाँ आप लोग पढ़ चुके हो, किसमें पढ़े हो? सर्कुलर मोशन में।
और कौन सा circular motion? Uniform circular motion, ठीक। यानी ये जो चार्ज पार्टिकल है ये जब मैग्नेटिक फील्ड में आएगा तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन करेगा। क्या करेगा? Uniform circular motion. मुझे कैसे पता कि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन करेगा? ये मुझे पता चला है भाई और बहनों इन प्रॉपर्टीज से, इन खूबियों से, क्योंकि इस तरह का फोर्स जो पावर डिलीवर ना करे, वर्क डन ना करे, स्पीड ना बदले, सिर्फ सिर्फ डायरेक्शन बदले, that is like a centripetal force. और जब सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है तो चार्ज पार्टिकल कैसे पाथ पे जाएगा? सर्कुलर पाथ पे जाएगा। तो कॉमन सेंस है कि ये सर्कुलर पाथ पे जाएगा। अब ये किस तरह का सर्कल बनेगा इसको निकालने के लिए पहले मैं एफएम का डायरेक्शन निकालता हूं। मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था एफएम का डायरेक्शन कैसे निकालते हैं। V cross B, V cross B, और निगेटिव हो तो, अरे निगेटिव हो तो वी क्रॉस बी के अपोजिट। चलो बी अंदर है, वी ऐसे है, वी क्रॉस बी करोगे, देखो ना बी अंदर वी ऐसे, वी क्रॉस बी करोगे तो ऊपर आएगा, आया? अरे हाँ या ना। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो एफ एम है वो किधर लगने वाला है? नीचे। This is F M. समझ में आ गया? कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं। V B, V cross B ऊपर आया, चूंकि निगेटिव चार्ज है तो एफ एम नीचे लगेगा। और अभी अभी मैंने बोला कि ये जो एफ एम है it is like a centripetal force, it is like a centripetal force. अगर ये सेंट्रीपिटल फोर्स के जैसा है, इसका मतलब ये उस सर्किल के सेंटर की तरफ लग रहा है जिस सर्किल में ये चार्ज पार्टिकल घूमेगा। F M is like centripetal force. तो ये फोर्स उस सर्किल के सेंटर की तरफ होगा जिस सर्कल में ये घूमेगा। तो इसका मतलब सेंटर यहां कहीं होगा कि नहीं होगा? और ये अगर ऐसे घूम रहा है तो ये it is like this. ये आपको जो मैंने बनाया यही है सर्कुलर पाथ। इसका रेडियस मैं आर बोल देता हूं, ठीक है। जो चार्ज पार्टिकल है, जो चार्ज पार्टिकल है वो चार्ज पार्टिकल सपोज कर लीजिए यहां पहुंचा, निगेटिव है ना, और उसकी स्पीड ये रही हुई, ठीक, क्लियर। और जो एफएम लग रहा होगा वो यूं लग रहा होगा, इस तरीके से कहानी हो जाएगी, ठीक। तो कोई भी चार्ज पार्टिकल अगर किसी मैग्नेटिक फील्ड में 90 डिग्री पे मूव करता है तो उसका पाथ कैसा हो जाएगा? सर्कुलर, और वो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन परफॉर्म करेगा। आइए इस सर्कुलर पाथ का रेडियस निकालते हैं। सर्कुलर पाथ में बहुत कुछ चीजें हैं जो हमें कैलकुलेट करनी है, तो क्या हम बहुत सी चीजें कैलकुलेट कर सकते हैं? आइए इस सर्कुलर पाथ का रेडियस निकालते हैं। चलिए आपकी मदद से एक बात श्योर है कि जो एफ एम लग रहा है that is like centripetal force, ठीक। जो एफ एम लग रहा है वही सेंट्रीपिटल फोर्स की तरह इनएक्ट कर रहा है, काम कर रहा है, ठीक है। अब मुझे बताइए जो सेंट्रीपिटल फोर्स है उसकी वैल्यू तो आपने पढ़ रखी है, M V square by R होती है, और एफ एम क्या होगा यहां पर, Q V B sine 90, सही जा रहे हैं? तो एक वी से we cut गया और साइन 90 की वैल्यू 1 होती है, तो जो रेडियस आने वाला है that radius will be equal to M V by में क्यू बी, ये है रेडियस और ये है रेडियस का फॉर्मूला। जिस सर्कुलर पाथ पे चार्ज पार्टिकल घूमेगा ये उसके रेडियस का फॉर्मूला है भाइयों और बहनों, ठीक। तो I hope आपको ये बात समझ में आई होगी कि जब चार्ज पार्टिकल 90 डिग्री पे होगा तो वो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन करेगा, पाथ कैसा हो जाएगा, सर्कुलर। अब ये जो रेडियस होता है ना, इसके कई रूप होते हैं, कई फॉर्म होते हैं, इसकी चर्चा भी मैं थोड़ी देर बात करूंगा, लेकिन फिलहाल मैं बेसिक फॉर्मूला मैंने आपको खाली बता दिया अभी। अभी मैं इसकी चर्चा आगे बढ़ाऊंगा, घबराइए मत, इसके इस फार्मूले पर मैं आऊंगा, इस फार्मूले का तो हम लोग पोस्टमार्टम करेंगे, ठीक है, इसका पूरा पोस्टमार्टम करने वाले हैं अभी। अभी खाली बेसिक फॉर्मूला। जब सर्कुलर पाथ में घूम रहा है भाइयों बहनों, तो इस चार्ज पार्टिकल का टाइम पीरियड क्या होगा, time period, time period of charge particle, time period क्या होगा? टाइम पीरियड होता क्या है, एक चक्कर लगाने में समय, तो एक चक्कर कितना लंबा होता है, टू पाई are, और स्पीड क्या है, वी, हाँ या ना? तो यहां से क्या बन जाएगा, टू पाई बाई में वी, और आर की जगह क्या हो जाएगा, M V by Q B, M V by में क्यू बी। तो यहां से वी से we cancel हो गया और टी बराबर में क्या बन गया, टू पाई एम बाई में Q B, right, very important. ये रेडियस का फॉर्मूला है और ये टाइम पीरियड का फॉर्मूला है। जिस रेडियस, जिस सर्कुलर पाथ में ये घूम रहा है उसकी रेडियस का फॉर्मूला और उसके उस पाथ में घूमते समय टाइम पीरियड का क्या फॉर्मूला है ये भी मैंने बता दिया। यहीं से आप चाहें तो इस फ्रीक्वेंसी भी निकाल सकते हो। फ्रीक्वेंसी क्या होता है, वन बाई टाइम पीरियड। भाई फ्रीक्वेंसी आपको पता है, सर्कुलर मोशन आपने पढ़ रखा है, सर्कुलर फ्रीक्वेंसी क्या होती है बताओ जल्दी। एक सेकंड में कितना चक्कर लगाएगा, फ्रीक्वेंसी निकालना है तो टाइम पीरियड को पलट दो, तो frequency will be what, Q B by में टू पाई एम।
This is the frequency. ठीक, तो आपके सामने जो चार्ज पार्टिकल है वो जो सर्कुलर पाथ पे घूम रहा है, आपने उसके रेडियस, उसके टाइम पीरियड, उसकी फ्रीक्वेंसी और चाहे और भी निकाल सकते हो, जो आप सर्कुलर मोशन निकालते थे। और मैं, मैंने मॉड्यूल में नहीं लिखा है लेकिन फिर भी मैं निकाल दे रहा हूं, एंगुलर वेलोसिटी का भी फॉर्मूला निकाल सकते हैं। एंगुलर वेलोसिटी, अरे भैया जब ये सर्कुलर पाथ में चल रहा है तो इसके पास एंगुलर वेलोसिटी होगी कि नहीं होगी? और एंगुलर वेलोसिटी की वैल्यू क्या होगी बताओ? टू पाई बाई में टी हो जाएगी, उठा के छाप दो, टू पाई बाई में टी, टी क्या है? Two pi M by Q B, तो टू पाई टू पाई चल बसा, तो ओमेगा की वैल्यू क्या आ गई जरा बताइए आप, क्यू बी बाई में M, that is the value of omega. समझ में आ गया आपके? तो यहां पर भाई और बहनों हमें एक बात पता चली कि अगर 90 डिग्री का आप एंगल लेंगे तो पाथ कैसा होने वाला है, सर्कुलर होने वाला है अनडाउटली, और सर्कुलर पाथ का रेडियस are बराबर M V by Q B हो सकता है, उसका टाइम पीरियड टी बराबर two pi M by Q B हो सकता है। जरा टाइम पीरियड के बारे में देखो, ध्यान से देखो, क्या इस टाइम पीरियड के फॉर्मूले में कहीं पर स्पीड है? देखो है नहीं है। इसका मतलब अगर आपने एक पर्टिकुलर चार्ज पार्टिकल ले लिया, जैसे आपने इलेक्ट्रॉन ले लिया, ठीक, और एक मैग्नेटिक फील्ड ले ली, उस मैग्नेटिक फील्ड में आप इलेक्ट्रॉन को कितनी भी स्पीड दे दो, कम दो ज्यादा दो, एक चक्कर पूरा करने में टाइम हर स्थिति में हर स्पीड पर सेम आने वाला है। अब दिमाग चकरा गया, ऐसे कैसे, स्पीड तेज होगी तब भी, अरे भाई जब आप स्पीड बढ़ाओगे ना तो what is going to happen, क्या होने वाला है? अगर आप स्पीड बढ़ा दोगे भाई और बहनों तो रेडियस भी बड़ा हो जाएगा, यानी अगर आपने स्पीड बड़ा किया तो रेडियस भी बड़ा हो गया। अब छोटा रेडियस कम स्पीड, बड़ा रेडियस ज्यादा स्पीड, टाइम सेम आएगा। क्यों? आपको यहां फार्मूले से ये बात पता चलती है। तो I hope आपके समझ में आया होगा टाइम पीरियड क्या है, फ्रीक्वेंसी क्या है, एंगुलर वेलोसिटी क्या है, ईच एंड एवरीथिंग जो आप लोग वहां पर पढ़ रहे थे वो सब आपको पता चला होगा। ठीक, और भी इसमें सवाल बन सकते हैं भाई, सर्कुलर पाथ पे चलना है ना तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन भी तो होगा। अरे नहीं होगा क्या? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कैसे निकलेगा? चाहो तो डायरेक्ट निकाल लो, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कैसे निकलेगा?
सेंट्रीपिटल फोर्स बाई में मास। सेंट्रीपिटल फोर्स कितने के बराबर आपने लिखा था अभी? क्यू वी बी बाई में एम। ये लो, ये भी हो सकता है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, राइट। कोई भी चीज पूछी जा सकती है सर्कुलर मोशन में, जो चीजें आपने पढ़ी है वो सब आपको पूछी जा सकती है। बस आपको इतना बात समझ लेना है कि एफ सी, अ, सेंट्रीपिटल फोर्स की तरह यहाँ एफ एम काम करेगा, सर्कुलर पाथ होगा। तो आप चाहो तो इसे नोट करना, पॉज करके नोट कर सकते हो, अत्यंत कोढ़ी लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये लो, मैं दो स्क्रीन तीन स्क्रीन शायद लगेगी, ये लो एक स्क्रीन पे ये ले लो, ठीक, खचाक से, एक स्क्रीन पे ये ले लो खिचिक से, खिचिक, ठीक, बस हो गया, इतना ही काफी है। अभी मैं इस फार्मूले का डिसेक्शन करूंगा भाई बहनों, डोंट वरी, इसका तो पूरा पोस्टमार्टम है हमारे पास, इस पे तो पूरा पोस्टमार्टम है, ठीक है। ऑल राइट, सभी लोग समझ गए, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई समस्या नहीं, गुड वन, ठीक है। मॉड्यूल में देख लें क्या, आइए फौरन से पहले मॉड्यूल पे चला जाए, और मॉड्यूल में भी सेम बातें लिखी हैं कि if charge particle is moving perpendicular to magnetic field, F M will be this, F M फलाना ढिमाका। These are the characteristic of UCM, that is charge particle moves on circular path, perform UCM. The magnetic force on charge particle acts as centripetal force. यहाँ पर सब वैल्यू करके देखो, यहाँ पर रेडियस का और भी फॉर्मूला लिखा हुआ है, वो भी मैं चर्चा करूंगा, डोंट वरी, ठीक है। आप एक काम करो, यहाँ पर देखो जगह खाली है, इस जगह पे वो ये वाला फिगर बना लो भाइयों बहनों, ये वाला फिगर, ए ये वाला, ये वाला बना लो फिगर, ठीक। अरे ये जो जगह खाली है ना यहाँ पर, यहाँ पर ये बगल में, उस जगह ये फिगर बना लो, ये वाला, ठीक, इसको बना लीजिएगा। चलो क्लियर, टाइम पीरियड बता दिया मैंने। एक बात जो मैंने आपको बताया वो यहां पर देखिए लिखी हुई है बात कि time period of revolution charge की स्पीड पे डिपेंड नहीं करता है। अगर स्पीड इंक्रीज की जाएगी टाइम पीरियड वही रहेगा, बिकॉज रेडियस बढ़ जाएगा एंड रेवोल्यूशन कंप्लीट करने में उतना ही टाइम लगेगा। तो ये पॉइंट तो मैंने आपको बता दिया पहले, ठीक, समझ में आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऑल राइट, चलिए आइए हम लोग, मैंने आपसे कहा आपसे कि मैं उस फार्मूले का थोड़ा सा डिसेक्शन करता हूं, ठीक है। चलिए डिसेक्शन करूं, मिटा देता हूं। देखो हमने फॉर्मूला, अच्छा एक चीज मैं और आपको पहले पढ़ा देता हूं फिर उस फॉर्मूले पे आता हूं, वो है स्पेसिफिक चार्ज। हालांकि ये आप लोग पढ़े होंगे लेकिन मैं बता दे रहा हूं, specific charge represented by S. ये मैंने आपको इलेक्ट्रोस्टैट में भी इसके बारे में थोड़ा सा बताया था, वैसे मैं बता दे रहा हूं। स्पेसिफिक चार्ज क्या होता है? स्पेसिफिक चार्ज किसी भी पार्टिकल के लिए, for any particle, for any particle, ठीक, स्पेसिफिक चार्ज जो होता है उस चार्ज, उस, उस पार्टिकल के चार्ज और उसके मास के रेशियो के बराबर होता है, ठीक है। इसी को हम स्पेसिफिक चार्ज कहते हैं। जैसे अगर आपको इलेक्ट्रॉन का स्पेसिफिक चार्ज लिखना है तो आप इलेक्ट्रॉन का चार्ज लेंगे और इलेक्ट्रॉन का मास लेंगे। लेकिन अगर आपको पॉजिट्रॉन का लिखना है, पॉजिट्रॉन कौन होता है? Who is positron? Electron तो आप जानते हैं, सिंपल है। पॉजिट्रॉन कौन है? आगे चल के मॉडर्न फिजिक्स में आपको पढ़ाऊंगा। जो पॉजिट्रॉन होता है वो इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल है। एंटी पार्टिकल का मतलब कि सब कुछ एक जैसा है, बस इलेक्ट्रॉन निगेटिव होता है और पॉजिट्रॉन पॉजिटिव होता है। देखो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन में चार्ज का फर्क नहीं, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन में मास का फर्क है। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन में ना तो चार्ज की वैल्यू का फर्क है और ना मास का फर्क है। फर्क किसका है? नेचर का। तो पॉजिट्रॉन का जो चार्ज होगा इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर होगा और मास भी उसी के बराबर होगा, यानी स्पेसिफिक चार्ज बराबर आने वाला है। अगर मैं यही स्पेसिफिक चार्ज प्रोटॉन का आपसे निकलवाऊं तो प्रोटॉन का चार्ज इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है, सही बात है, और मास जो होता है वो मास ऑफ प्रोटॉन होगा, कोई दर्द नहीं, क्लियर। ठीक उसी तरीके से अगर मुझे स्पेसिफिक चार्ज लिखना है अल्फा पार्टिकल का, आप लोग अल्फा पार्टिकल जानते हैं कि नहीं जानते हैं? अल्फा पार्टिकल कुछ नहीं है, दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन का कॉम्बिनेशन को अल्फा पार्टिकल कह दिया, जिसे आप हीलियम न्यूक्लियस भी कहते हैं, नहीं कहते हैं अल्फा पार्टिकल हीलियम न्यूक्लियस। तो हीलियम न्यूक्लियस है, इसका मतलब दो इलेक्ट्रॉन के बराबर उस पर चार्ज होगा और चार प्रोटॉन के बराबर मास होगा। अरे भैया दो इलेक्ट्रा, सॉरी दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन का कॉम्बिनेशन मिलकर के यही तो है अल्फा पार्टिकल, ठीक। तो इस पे मास चार्ज कितना है? दो प्रोटॉन के बराबर यानी टू ई के बराबर, और कितना इसका मास है भैया? दो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास लगभग लगभग बराबर होता है, तो चार प्रोटॉन के बराबर है। इसको चाहे तो हम लोग कर सकते हैं ई बाई में टू एम बी।
ठीक है, बात समझ में आई है आपके? तो specific charge is nothing but the ratio of Q and M. ये भी इसकी जरूरत पड़ेगी, आपके मॉड्यूल में भी ये बात लिखी हुई है। अगर मैं मॉड्यूल से आपको पता हूं तो ये देखो यहां लिखा हुआ है specific charge Q by M, electron के लिए, प्रोटॉन के लिए, अल्फा पार्टिकल के लिए। ड्यूट्रॉन, अच्छा ड्यूट्रॉन क्या होता है ये भी समझ लो। ड्यूट्रॉन जो होता है वो आयोनाइज्ड ड्यूटीरियम होता है। अरे हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप होते हैं ना, प्रोटियम, ड्यूटीरियम, ट्राइटियम, तो वो ड्यूटीरियम है। ड्यूटीरियम में एक प्रोटॉन, एक इलेक्ट्रॉन और एक न्यूट्रॉन होता है। एक प्रोटॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक न्यूट्रॉन। तो कितना हो गया मास उसका? एक इलेक्ट्रॉन के बराबर, ए, चार्ज कितना हो गया? अरे भाई कितना होता है? ड्यूट्रॉन है ना, ड्यूट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन होता है प्लस एक प्रोटॉन होता है और प्लस एक आ, न्यूट्रॉन होता है। ड्यूट्रॉन क्या है? उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दो, खत्म कर दो, यही है ड्यूट्रॉन। तो ड्यूट्रॉन पॉजिटिवली चार्ज हो गया, एक प्रोटॉन के बराबर चार्ज हुआ तो देखो, और मास एक प्रोटॉन प्लस एक न्यूट्रॉन, या कह लो दो प्रोटॉन। क्यों? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास लगभग बराबर होता है, तो एक प्रोटॉन एक न्यूट्रॉन बोलो, चाहे दो प्रोटॉन बोलो, तो दो प्रोटॉन हमने ले लिया। अब यहां पर ऑर्डर दिया हुआ है किसका ज्यादा किसका कम। इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन का सेम है, पॉजिट्रॉन का इसमें लिखा नहीं है, ठीक है, पॉजिट्रॉन का यहीं चाहो तो लिख सकते हो, पॉजिट्रॉन का भी ई बाई एम ई आता है। तो इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन का सेम होता है, इनका मास बहुत कम है इसीलिए स्पेसिफिक चार्ज ज्यादा होता है। प्रोटॉन का उससे कम होता है। अल्फा पार्टिकल का जो आया है वही ड्यूट्रॉन का भी आया है, और ये सबसे कम इन्हीं दोनों का होता है। तो स्पेसिफिक चार्ज का ऑर्डर या तो आपको याद हो या तो आप ऑन स्पॉट कैलकुलेट कर लीजिएगा, कोई ऐसी बात नहीं कि आप इसको याद रखिए, लेकिन जानना जरूरी है। अभी इसकी जरूरत समझ में आएगी, बस ये बता दिया आपको मैंने, ठीक। तो स्पेसिफिक चार्ज समझ गए हम, क्यों हमने स्पेसिफिक चार्ज बना है पढ़ा है, वो अभी आपके दिल में एक रहस्य जैसा होगा, इस रहस्य से पर्दा उठने वाला है, don't worry. आइए हम लोग उस फार्मूले को जरा इसका पोस्टमार्टम करते हैं। आर बराबर आया क्या? एम बी बाई में क्यू बी, ठीक। अब इसके बहुत से रूप हो सकते हैं, वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। आर बराबर हो गया, देखो Q by M क्या होता है? स्पेसिफिक चार्ज, तो M by Q one by specific charge, specific charge into में बी। इस तरह से आपके मॉड्यूल में नहीं लिखा है, आप इसे नोट कर लीजिएगा। अच्छा, एक जितने रूप आएंगे सारे रूप हम लिखते चले जाएंगे। पहला रूप आया, ठीक, ये पहला रूप तो यही है, दूसरा रूप आया ये को। तीसरी बात, अगर आप एम मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट करते हो तो आप इसको क्या कहते हो? लीनियर मोमेंटम। ये लो जी, लीनियर मोमेंटम बाई में क्यूबी, ठीक, समा गया, लीनियर मोमेंटम बाई में क्यूबी, ये भी एक बन गया। अच्छा, अगर चार्ज पार्टिकल को के पास वेलोसिटी है, स्पीड है, तो जाहिर सी बात है कि उसके पास काइनेटिक एनर्जी भी होगी, और काइनेटिक एनर्जी और लीनियर मोमेंटम का एक रिलेशन होता है, आपको याद होगा, लीनियर मोमेंटम बराबर अंडर रूट टू एम के होता है। तो यहां से भाई और बहनों इसका एक और फार्मूला जाएगा, क्या जाएगा? Under root two M K by में क्यू, ठीक, तो ये भी एक फार्मूला बन गया, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ये सब अलग-अलग रूप है। अच्छा एक बात बताओ, अगर कोई चार्ज पार्टिकल आपने लिया जिसका चार्ज क्यू है और उसको एक पोटेंशियल डिफरेंस V से गुजारा, तो जाहिर सी बात है इसके पास जो काइनेटिक एनर्जी आती है वो आती है Q into में V। याद आ रहा होगा, ये आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक में पढ़ा है, वर्क डन बराबर QV और वर्क डन ही तो काइनेटिक एनर्जी में गेन के बराबर होगा, तो work done kinetic energy QV के बराबर हो जाएगा। ये B मैंने छोड़ दिया यहां पर, B भी होगा, हाँ अब ठीक है, ठीक। यहां पर अब जो काइनेटिक एनर्जी गेन हुई है वो QV के बराबर है, तो R बराबर में अगेन क्या हो जाएगा, under root two M Q V by में क्यू बी, ठीक। अब इस Q को भी अंदर ले लो तो कहानी थोड़ी सी अलग सी आ जाएगी। अगर आप चाहो कि Q को भी हम अंदर ले लें तो कहानी कुछ ऐसी बन जाएगी। देखो R बराबर में वन बाई बी को अलग ले लो और सबको अंडर रूट में ले लो। जब इसको भी अंडर रूट में लोगे तो ये Q square बन जाएगा, नहीं बन जाएगा? बन जाएगा। Q square से भाई ये Q, Q square हो जाएगा ना, अंडर रूट जैसे जाएगा। B को बाहर रखो, Q square को ले लो। जब Q square को ले लोगे तो ये आ जाएगा टू एम वी बाई में Q, तो ये भी बन गया। यहां पर भी याद रखिएगा पोटेंशियल डिफरेंस है, not velocity, confuse मत होइएगा, it is the potential difference. तो रेडियस कैलकुलेट करने के तमाम फार्मूले बन गए, पांच रूप में मैंने इस फार्मूले को लिख दिया, ठीक। समझ में आया सबके? कोई दिक्कत?
कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक। अब क्या है, क्वेश्चन पूछने वाला भाई और बहनों जब क्वेश्चन पूछता है तो आपको अलग-अलग चार्ज पार्टिकल देगा और रेडियस का कंपैरिजन कराएगा, ठीक है। किसका कंपैरिजन कराएगा? रेडियस का कंपैरिजन कराएगा। आप लोग एक काम करो, इसको नोट कर लो अपने नोट में, फिर मैं मॉड्यूल में आता हूं और comparison one by one show करता हूं। ऑल राइट, चलो I hope आपने नोट कर लिया होगा। यहां देखो, यहां पर कंपैरिजन किया गया है डिस्कशन थ्री में। कंपैरिजन भाई बहुत सी सिचुएशंस हो सकती हैं, हम लोग कुछ सिचुएशन डिस्कस कर रहे हैं। मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ इसी सिचुएशन पे क्वेश्चन आएगा। भैया मैंने आपको तरीका सिखा दिया ना कि रेडियस के फॉर्मूले को आप कितनी तरीके से बदल सकते हो। जैसा केस रहेगा, जैसा सिचुएशन रहेगा, जैसी स्थिति रहेगी, आप उस हिसाब से फॉर्मूला यूज कर लेना, ठीक। यहां पर देखो कंपैरिजन कर रहे हैं। सबसे पहली बात सेम मैग्नेटिक फील्ड में कर रहे हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है कि मैग्नेटिक फील्ड is same, B में कोई बदलाव नहीं होना है। अब सबसे पहली बात कि अगर स्पीड सेम है, चार्ज पार्टिकल की स्पीड सेम है, भाई अभी अभी आपने पढ़ा आर बराबर में M V by Q B, पढ़ा कि नहीं पढ़ा? बी तो हमारा सेम ही है, अगर वी भी सेम हो गया तो radius directly proportional to M by Q हो गया, या कह लीजिए one upon Q by M हो गया। और क्यू बाई एम को ही क्या कहते हैं? स्पेसिफिक चार्ज, यानी radius inversely proportional to specific charge के हो गया। कब? जब स्पीड सेम है अलग-अलग चार्ज पार्टिकल के लिए। क्योंकि हम लोगों के पास यहां पर, अ, दो तीन चार्ज पार्टिकल मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल आपने क्या ले लिया, अल्फा पार्टिकल, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन ले लिया। अल्फा पार्टिकल का स्पेसिफिक चार्ज सबसे कम है, तो इसका स्पेसिफिक चार्ज अगर सबसे कम है तो उसका रेडियस सबसे बड़ा आएगा, अल्फा पार्टिकल सबसे बड़े गोले में घूमेगा, ठीक। सेम स्पीड होनी चाहिए, याद रखिएगा, स्पीड मस्ट बी सेम। उसके बाद प्रोटॉन है, उसके बाद इलेक्ट्रॉन है सबसे छोटा, जिसका स्पेसिफिक चार्ज जितना ज्यादा उसका रेडियस उतना ही कम। फिर हमें कंपैरिजन करना है कब? जब लीनियर मोमेंटम सेम है। अच्छा जी, जब लीनियर मोमेंटम सेम है तो अभी आपने फॉर्मूला ड्राइव किया था P by में क्यू बी, बोलो हाँ या ना। इन that situation B तो सेम है ही, जब P same हो गया तो radius inversely proportional to Q हो गया, चार्ज के ऊपर खाली डिपेंड करेगा। तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का मास, चार्ज, सेम है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का चार्ज सेम है और अल्फा पार्टिकल का चार्ज अलग है। इसका चार्ज ई है और इसका चार्ज टू ई है, जिसका चार्ज कम उसका रेडियस ज्यादा, यानी रेडियस किसका ज्यादा, प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन का।
ये कब? जब मोमेंटम सेम है। ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है, क्वेश्चन वाला जब क्वेश्चन देगा तो उसमें क्या चीज सेम है, कैसे सेम है, उस हिसाब से आपको चीजें डील करनी है। चिंता करने की जरूरत नहीं, कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है भाइयों बहनों, बिल्कुल चिरकुट है, एक ही फार्मूले के साथ खेल रहा है ये क्वेश्चन और कुछ नहीं। नेक्स्ट बढ़ते हैं। अगर charge particle are accelerated through same potential difference, अगर सेम पोटेंशियल डिफरेंस हुआ तब देखो क्या होगा। अभी अभी हम लोगों ने ये फॉर्मूला निकाला था ना, one by V Q by two M K two V निकाला था ना, देखते हैं, ये देखो निकाला तो था, ये देखो ये फॉर्मूला निकाला था two M V by Q, ठीक, देखो ये निकाला, यही तो फॉर्मूला है, ये देखो है ना। ये कब की बात है, जब सेम पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया गया। तो अगर ये फॉर्मूला अभी अभी मैंने ड्राइव कराया था आप लोग को, ये देखो ये यहाँ तक मैंने छोड़ दिया था ना, ये आया उसका रूप, एम को नीचे ले आओ तो क्यू बाई एम हो गया। तो वी अगर सेम है, बी ऑलरेडी सेम है, तो inversely proportional to under root Q by M हो गया। और क्यू बाई एम क्या होता है, स्पेसिफिक चार्ज, यानी रेडियस जो है वो inversely proportional to under root of specific charge हुआ। कब? जब सेम पोटेंशियल डिफरेंस हो। अच्छा सेम काइनेटिक एनर्जी होगा तब क्या होगा, वो अभी अभी मैं डिस्कस करा देता हूं। सेम पोटेंशियल डिफरेंस के थ्रू अगर आपने एक्सेलरेट कराया, in that case radius depend करेगा स्पेसिफिक चार्ज के इनवर्स रिलेशन में। तो भैया जिसका सबसे कम उसका रेडियस सबसे ज्यादा। ठीक, समझ में आ गई बात? कंपैरिजन कैसे कर रहे हैं, क्लियर हो रहा है? अच्छा एक कंपैरिजन और है जो इसमें नहीं किया हुआ, मैं करा देता हूं आपको, ध्यान से सुनिएगा, बड़ा बढ़िया कंपैरिजन है। अगर मैं आपसे कहूं कि चार्ज पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी सेम है, ये लिखना चाहो तो लिख सकते हो, तब रेडियस का कंपैरिजन करिए, क्या सेम है? काइनेटिक एनर्जी। भैया काइनेटिक एनर्जी वाला फॉर्मूला लग जाएगा, आर बराबर अंडर रूट टू एम के है ना, बाई में क्यू बी, तो भैया बी सेम और के सेम हटा दीजिए, तो आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आ जाएगा अंडर रूट एम बाई में क्यू। ठीक, जैसा जो होगा वैसा हम कंपैरिजन कर लेंगे। समझ में आया कि नहीं है? सिंपल सी बात। कंपैरिजन करने के लिए आपको यह देखना पड़ेगा क्या चीज सेम है, उसके हिसाब से आप फॉर्मूला ड्राइव करोगे। ठीक, कोई प्रॉब्लम I hope नहीं होनी चाहिए, राइट? तो रेडियस के ऊपर हम लोगों ने सारी बातें कर ली। ठीक, I hope आपने ये फॉर्मूला लिख लिया होगा, ये सब कुछ नोट कर लिया होगा।
ठीक है, ऑलराइट, आगे बढ़े, चलो ठीक है, नेक्स्ट। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं नेक्स्ट। देखो नेक्स्ट इसमें मॉड्यूल में क्या है, orientation of circular path of a charge particle in magnetic field. देखिए अभी अभी आपने ये बात तो जान लिया भाई और बहनों कि अगर यहाँ मैग्नेटिक फील्ड मौजूद है, जैसे मान लीजिए यहाँ मैग्नेटिक फील्ड मौजूद है, कोई भी चार्ज पार्टिकल है, सपोज कर लीजिए कि यहाँ पर एक प्लस चार्ज पार्टिकल है और वो जा रहा है, तो ये सर्कुलर पाथ में तो घूमेगा, लेकिन किस तरह के सर्कुलर पाथ में घूमेगा ये एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यानी उस सर्कुलर पाथ का ओरिएंटेशन क्या होगा, क्लॉकवाइज घूमेगा या एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, ये हम कैसे जाने, राइट। क्या चीज, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। जैसे मैं एक और यहाँ पर, अ, मैग्नेटिक फील्ड लेता हूँ, आपको समझ में आ रहा होगा कि ये मैग्नेटिक फील्ड कैसा है। ये लो, अब इसमें कोई निगेटिव चार्ज ले लो चाहो तो, किधर भी फेंक दो, इधर फेंक दो, लो निगेटिव चार्ज, ठीक। तो अब ये सर्कुलर पाथ में घूमेंगे ये बात श्योर है। ये मुझे कैसे पता, क्योंकि वी और बी के बीच में 90 डिग्री का एंगल है। कैसा होगा हम इसे देखते हैं, आओ इसमें देखते हैं। सबसे पहले बात, इसमें मैं एफएम देखने जा रहा हूं, ठीक है। अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो मैं तरीका सिखा रहा हूं। तरीका देखो, वी बी अंदर, तो वी क्रॉस बी किया तो ऊपर आया, यानी इस पे एफ एम यू लगेगा। अगर एफ एम यू लगेगा तो ये तो सेंटर की तरफ होगा, यानी यहाँ कहीं होगा सेंटर। क्योंकि एफ एम क्या है, एक्चुअली सेंट्रीपिटल फोर्स जैसा है, और सेंट्रीपिटल फोर्स जैसा है तो एफ एम सेंटर की तरफ लगेगा। जाहिर सी बात है कि ऐसे घूमेगा। कैसा घुमा ये, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक। आओ इसको देखते हैं, इसको देखते हैं। यहाँ देखो बी कैसे है बाहर और वी कैसे है यूँ, तो वी क्रॉस बी ऊपर, वी क्रॉस बी ऊपर, वी क्रॉस बी ऊपर, निगेटिव चार्ज है तो एफ एम नीचे। अरे भैया निगेटिव चार्ज में फोर्स का डायरेक्शन वी क्रॉस बी के अपोजिट आएगा, मैंने पढ़ाया है आपको। इसका मतलब यहाँ कहीं होगा सेंटर और ये बन गया सर्कुलर पाथ। ये लो, ये भी एंटी क्लॉकवाइज आया।
तो अगर आप देख पा रहे हो यहाँ पॉजिटिव चार्ज है और इनवर्ड फील्ड है, positive charge inward field anti clockwise, negative charge outward field anti clockwise. अगर इसका उल्टा कर दोगे, negative charge inward clockwise, negative charge inward clockwise, negative charge inward clockwise, ठीक। और, अ, पॉजिटिव चार्ज आउटवर्ड वो भी क्लॉकवाइज, ठीक। अगर आपको ये याद है ये सेंटेंस तो बहुत अच्छी बात है, आप फौरन क्वेश्चन को कर लोगे, है ना। नहीं याद है तो थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, जैसे मैंने कहा है वैसे करना पड़ेगा, ठीक। खाली वैसे एक याद कर लो तो सब याद हो जाएगा। इनवर्ड निगेटिव क्लॉक, बस उसके हिसाब से सब बदलते चले जाओगे। यहां देखो मैंने लिखा हुआ है मॉड्यूल में, देखो कहता अगर मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलरली इनवर्ड है, पॉजिटिव चार्ज है तो एंटी क्लॉक, निगेटिव है तो क्लॉक, ठीक। और अगर आउटवर्ड हुई तो पॉजिटिव और निगेटिव, एक याद कर लो दूसरा अपने आप याद हो जाएगा, ठीक। एक सवाल है, ऐसे ही दे रहा हूं, चूरन चटनी टाइप का क्वेश्चन है भाई और बहनों। देखो यहां एक मैग्नेटिक फील्ड है जो इनवर्ड है, हम्म, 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 और मैं तीन चार्ज पार्टिकल का रास्ता बना रहा हूं। एक रास्ता है ये, ये रास्ता है एक, एक रास्ता है ये। इसमें से गेस करना है कि इन तीनों में से, जैसे ये पाथ नंबर वन है, पाथ नंबर टू है, पाथ नंबर थ्री है, path number one, path number two, path number three किसका है, है ना, ये गेस करना है। चलिए तो मैं आपको फटाफट बता देता हूं, चलो बताऊं। पाथ नंबर वन किसका है समझो, इनवर्ड और एंटी क्लॉक। इनवर्ड पे एंटी क्लॉक कौन जाता है? Positive charge. इनवर्ड पे एंटी क्लॉक कौन जाता है? इनवर्ड पे एंटी क्लॉक पॉजिटिव चार्ज जाता है। यानी ये कैसा चार्ज है? पहला वाला पॉजिटिव चार्ज, दूसरा वाला, दूसरा वाला तो सीधे जा रहा है, कहीं घूम ही नहीं रहा है, इसका मतलब इस पे फोर्स नहीं लग रहा है, तो ये कैसा हो गया? न्यूट्रल। ये हो गया न्यूट्रल। किस पे फोर्स नहीं लगेगा? जो न्यूट्रल होगा। भैया अगर चार्ज पार्टिकल होगा तो उस पे फोर्स निश्चित तौर से लगेगा और घूमेगा भी वो, ठीक। और तीसरा और आखिरी कैसा हो गया आप समझ चुके होंगे, ये निगेटिव चार्ज होगा क्योंकि ये क्लॉकवाइज जा रहा है, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन है, ओरिएंटेशन से आप चार्ज के नेचर का अंदाजा लगा सकते हैं, ठीक है।
पूरी थ्योरी पढ़ाने के बाद जब मैं क्वेश्चन लगातार कराऊँगा तो और भी आपको ज़्यादा क्लियर होता चला जाएगा, लेकिन अभी फिलहाल ये सब अप्रोच हैं क्वेश्चंस के। ठीक, समझ में आ गया सबके? मैं मिटा देता हूं इसको। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो डिस्कशन फोर क्लियर हो गया आपको। Orientation of circular path of charge particle in magnetic field क्या होगा, कैसे डिसाइड करते हैं, ये मैंने आपको बता दिया। अब हम आगे बढ़ते हैं, डिफ्लेक्शन की बात करते हैं और डिफ्लेक्शन की चर्चा करते हैं। डिफ्लेक्शन की चर्चा क्या है वो समझिएगा, अभी एक क्वेश्चन में तो और समझाएंगे, लेकिन हाँ समझिएगा। देखिए, जैसे मान लीजिए कि कोई भी मैग्नेटिक फील्ड मौजूद है, ठीक, और आपने क्या किया कि उस मैग्नेटिक फील्ड के एक चार्ज पार्टिकल लिया, मान लीजिए निगेटिव लिया और उसको मारा, फेंका। जब आप उसको फेंकेंगे तो जाहिर सी बात है ये सर्कुलर पाथ में चला जाएगा, ठीक जाएगा। तो अपने पाथ से कुछ ना कुछ एंगल ये डेविएट हो जाएगा। डेविएट होगा कि नहीं होगा? इसी को कहेंगे आप एंगल ऑफ डेविएशन या डिफ्लेक्शन, जो भी कहें। अपने एक्चुअल पाथ से ये कुछ एंगल डेविएट हो जाएगा। जितना छोटा रेडियस आएगा, जितना छोटा रेडियस आएगा चार्ज पार्टिकल का, डेविएशन उतना ही ज्यादा होता जाएगा। ठीक है, जिसका डेविएशन जितना ज्यादा है इसका मतलब उसका रेडियस उतना ही छोटा है। अगर कोई भी चार्ज पार्टिकल किसी भी पाथ से डेविएट होता है, अगर वो चार्ज पार्टिकल किसी मैग्नेटिक फील्ड में आता है और वो डेविएट होता है, तो भाई और बहनों जितना बड़ा रेडियस होगा उतना कम डेविएट होगा, जितना छोटा रेडियस होगा, आपने फेंका यूं, मान लीजिए छोटा रेडियस बनाया तो यूं, और बड़ा रेडियस देख रहे हैं ना आप, अलग अलग डेविएशन आ रहा है। तो जब कोई भी, यहां पर देखिए फिगर भी बना हुआ है, जब कोई चार्ज पार्टिकल किसी, किसी, अ, वेलोसिटी से एंटर करता है मैग्नेटिक फील्ड में, that charge will deflected more, uh, for which radius of circular path is smaller and vice versa. ठीक, क्लियर है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक, ऑलराइट।
तो ये बात आपके समझ में आ चुकी है। एनी प्रॉब्लम? हम लोगों ने पहले डिस्कशन में रेडियस को कंपेयर करना सीख लिया, ठीक है, रेडियस को कंपेयर करना सीखा। रेडियस को कंपेयर करने के बाद हमने क्या सीखा, ओरिएंटेशन कैसे तय होता है, और ओरिएंटेशन के बाद हमने डिफ्लेक्शन को सीखा। एक और चीज है जो मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान सुनिएगा। देखिए, हम लोग अभी तक क्या कर रहे थे, हम यहां मैग्नेटिक फील्ड ले रहे थे, ठीक, और उस मैग्नेटिक फील्ड के बीच में एक चार्ज पार्टिकल रख रहे थे और इसको मार रहे थे, ये घूम रहा था, ऐसे ही तो हो रहा था। लेकिन अब हम इसकी बात नहीं करने वाले हैं, अब हम बात कुछ अलग सी करने वाले हैं। बात क्या अलग सी है वो समझने का प्रयास करिएगा। इस बार मैग्नेटिक फील्ड मौजूद है, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड है सम बाउंड्री, ठीक, ये बाउंड्री है मैग्नेटिक फील्ड की, और इसी में भाई और बहनों मैग्नेटिक फील्ड लगी हुई, यूनिफॉर्म ही मैग्नेटिक फील्ड है। This is the boundary of magnetic field, समझिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। एक्चुअली ये सब क्वेश्चंस हैं जिनको मैं डिस्कशन के फॉर्म में आपसे करा रहा हूं, ठीक, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। ये जो मैग्नेटिक फील्ड लगी हुई है, इस रीजन की चौड़ाई डी है। कितनी है इस रीजन की चौड़ाई? डी है। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं है, ठीक, सही जा रहा है एकदम अपने। अब एक चार्ज पार्टिकल है और वो चार्ज पार्टिकल कोई भी ले लो, निगेटिव ही ले लो, वो कुछ वेलोसिटी से आ रहा है और वो इसमें एंट्री करना चाहता है, इस रीजन में, इस मैग्नेटिक फील्ड के इलाके में एंट्री करना चाहता है। मेरी बात को सुनिएगा, वेरी क्लियरली सुनिएगा। इस बाउंड्री के साथ चाहे वो ऐसे घुसे, चाहे वो ऐसे घुसे, चाहे मतलब किसी भी एंगल पे घुसे, लेकिन वो बी से 90 डिग्री बनाएगा। बहुत क्लियरली सुनिए, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। बी इनवर्ड है जी, ये माउंट बाउंड्री है, चाहे ऐसे घुसे, चाहे ऐसे घुसे, चाहे ऐसे घुसे, कैसे भी घुसेगा भाई और बहनों, ये बी से तो 90 डिग्री बनाएगा ना, बोलो। लेकिन जब ये इसके अंदर एंट्री करेगा, किस एंगल पे एंट्री करेगा, जिस एंगल पे एंट्री करता है भाइयों और बहनों, वही ये तय करेगा कि इस बाउंड्री के अंदर जाने पर, इस बाउंड्री के अंदर जाने पर वो मैग्नेटिक फील्ड के अंदर उसका अंत परिणाम, एंड रिजल्ट क्या होगा। जैसे ये पार्टिकल जैसे ही इसमें एंट्री करेगा वैसे ही इसके ऊपर एफएम लगेगा। मानते हो एफएम नीचे लगेगा, समझ जाइए एफएम नीचे लगेगा तो एक बात तो श्योर है वो सर्कुलर पाथ में घूमेगा। अरे भैया अगर v perpendicular to b है तो सर्कुलर पाथ पे नहीं घूमेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है कि चार्ज सर्कुलर पाथ पे नहीं घूमेगा, चार्ज सर्कुलर पाथ पे घूमेगा भाई और बहनों, ठीक, ये बात श्योर है। अब जब ये सर्कुलर पाथ पे घूमेगा, हमको दिखा कि एफएम डाउनवर्ड लगेगा, तो इसका मतलब सेंटर तो यही हो गया ना सर्कुलर पाथ का, इसका मतलब वो सर्कुलर पाथ कुछ यूँ होगा। निकलते वक्त, निकलते वक्त उस चार्ज पार्टिकल के पास जो स्पीड होगी वो वही होगी जो एंट्री करते वक्त थी, ठीक है, सही बात है, वही होगी जो एंट्री करते वक्त थी। क्लियर? और भाइयों और बहनों, ये सर्कुलर पाथ का रेडियस है। क्या ये सर्किल कंप्लीट हुई है? नहीं हुई है। मैं सर्कल कैसे कंप्लीट करा रहा था इसके पहले? इसके पहले मैं क्या कर रहा था, पूरे में मैग्नेटिक फील्ड लगी हुई थी ना, बीच में जाके मैं फेंक रहा था तो ये घूम रहा था। अब ऐसा नहीं है, मार्जिन पे जाके हम फेंक रहे हैं इसको, फेंकेंगे तो इस तरह से इसका मोशन होने वाला है भाइयों। यानी कि ये जो सर्कुल चार्ज पार्टिकल है ये कंप्लीट सर्किल नहीं करेगा, नहीं करेगा कंप्लीट सर्किल। आप कहोगे जी कंप्लीट सर्किल नहीं करेगा, आ, क्यों नहीं करेगा, कैसे पता हो गया? हमको एक बात समझ में आई ना कि जब इस चार्ज पार्टिकल को एंट्री कराएँगे तो एफएम डाउनवर्ड लगेगा कि नहीं लगेगा? अरे निकालना चाहो निकाल लो, अभी निकाले थोड़ी देर पहले। एफएम जब डाउनवर्ड लगेगा तो सेंटर तो यही ना आएगा। अरे जब सेंटर यहाँ आएगा तो जाहिर सी बात है कि सर्कल यही बनेगा यार। भैया सेंटर ये आ रहा है, सेंटर यहाँ कहीं होता तो सर्कल कहीं और बनता। तो हमने अपने लॉजिक से, अपने मंतिक से एक बात को समझा कि अगर, अगर, अगर चार्ज पार्टिकल बाउंड्री से परपेंडिकुलरली घुसता है, ये कैसे घुसा है? यहाँ देखो परपेंडिकुलरली घुसा है, दिख रहा है? तो परपेंडिकुलरली जब घुसेगा भाई और बहनों तो बट ऑब्वियस सी बात है, बट ऑब्वियस सी बात है कि ये जो है आधा सर्किल ही इसमें चल पाएगा।
अच्छा, इस सर्कुलर पाथ का रेडियस क्या होगा? भाई उसका फार्मूला चेंज नहीं होने वाला, एम बी बाई में क्यू बी, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। दूसरा, इस चार्ज पार्टिकल का टाइम पीरियड क्या होगा? उसका भी फॉर्मूला वही आने वाला है, टू पाई एम बाई में क्यू बी। लेकिन क्या इसने एक सर्किल कंप्लीट किया? नहीं, उसके पहले ही बाहर आ गया। अच्छा, एक चीज और है, जितनी स्पीड से एंटर किया था उतनी ही स्पीड से निकल रहा है, स्पीड नहीं चेंज होगी भाइयों बहनों। अरे मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा लगने वाला फोर्स क्या स्पीड बदलता है? बताइए, नहीं बदलता है, आप तो जानते हैं, है ना। तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला भी सेम, इस radius of, radius of circular path का भी फॉर्मूला सेम। फर्क कहां आएगा कि ये एक्चुअली सर्किल कंप्लीट ही नहीं करेगा, ये एक्चुअली सर्किल कंप्लीट नहीं करेगा। तो इसका मतलब ये जो टाइम इंटरवल अंदर बिताया है वो पूरा सर्किल नहीं बल्कि उसके आधा टाइम तक रहा है। और आधा टाइम अगर करोगे तो कितना देर आएगा बताओ जल्दी मुझे, पाई एम बाई में Q B. Have you got it? ठीक है, यानी कि चार्ज पार्टिकल एंट्री करेगा लेकिन अपने सर्कल को कंप्लीट नहीं करेगा, आधा सर्कल कंप्लीट करके बाहर आ जाएगा। ठीक, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है आपके? कुछ और पॉइंट्स हैं, कुछ और बिंदु हैं जिसे हम लोग यहां पढ़ना है और समझना है। ठीक है, देखो ये जो जितनी कितनी चौड़ाई है, कितनी विड्थ है इस रीजन की, ये डी क्या है यहां पर, कितनी चौड़ाई में मैग्नेटिक फील्ड लगा है, क्या रेडियस उस चौड़ाई पर डिपेंड कर रहा है? नहीं, ये इसके मास, इसकी स्पीड, चार्ज, बी पर डिपेंड करता है। वो कितने रेंज में, कितने दूर तक में, कितनी चौड़ाई में मैग्नेटिक फील्ड लगा है, इस पर डिपेंड नहीं करता है, ना टाइम पीरियड ना रेडियस। अच्छा, बहुत बढ़िया जा रहे हैं। अच्छा सोचिए, अगर ये जो आपने मैग्नेटिक फील्ड लगा रखा है, ये मैग्नेटिक फील्ड डी जो है वो आर से कम होती तो क्या होता? यानी ये फील्ड सोचो यहीं तक होता तो रेडियस बदलता क्या? नहीं, रेडियस तो वही होता जो अभी है, तो रेडियस पूरा ही नहीं हो पाता। ये तो इधर भाई अगर मान लीजिए यहीं तक फील्ड होती, यहीं तक फील्ड, मान लो यहीं तक फील्ड होती, तो क्या होता, यहां से चार्ज पार्टिकल आता और यहां से बाहर आ जाता। भाई इतने ही दूर तक आपने मैग्नेटिक फील्ड लगाई होती, ये यहां से आता, इससे इस पार चला जाता, वापस लौट के नहीं आता है। इसका मतलब यह हुआ कि अगर आप चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि ये वापस जो है, आप इसको रीजन वन कह दो, इसको रीजन टू कह दो और इसको रीजन थ्री कह दो। अगर आप चाहते हो कि रीजन टू से ये रीजन वन में वापस आ जाए, for returning back, for returning back, वापस आना चाहता है इस चार्ज पार्टिकल, तो ये जो डी होना चाहिए that should be greater और कम से कम इक्वल टू रेडियस, ठीक। यानी d must be greater और इक्वल टू एम वी बाई में क्यू बी। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी, ठीक। अगर आप चाहते हैं कि ये वापस आए, आपके मॉड्यूल में इसका डिस्कशन है, इसकी चर्चा की गई है, देखिए, राइट, रिटर्निंग बैक ये होना चाहिए, वी की वैल्यू पे चर्चा हुआ है। अगर, अगर ये जो डी है आर से कम हुआ तो ये वापस नहीं आएगा, उस पार चला जाएगा, ठीक है। तो आप चाहे तो नोट्स में इसको नोट कर सकते हो, मॉडल में फिगर थोड़ा उतना क्लियर नहीं हो पाएगा शायद आपको, है ना, बना तो हुआ है, लेकिन आप ऐसा करो, आप इस फिगर को बना लो, that will be better, है ना, इसको बना लीजिए प्लीज, ठीक। समझ में आ गया? आइए मामले को बढ़ाते हैं आगे। अब आपको एक नई चीज बताते हैं। अब हम दूसरे तरीके से लेके जाएँगे, देखो कैसे लेके जाते हैं, ठीक है। चलो ये लीजिए, मैग्नेटिक फील्ड बना दिया फिर से, ठीक है, ठीक। चले नेक्स्ट, देखो नेक्स्ट एक सिचुएशन फिर से आपको सोचवा रहे हैं और ध्यानपूर्वक समझिएगा और सोचिएगा। यहां पर चार्ज पार्टिकल को हम किसी और एंगल पे एंट्री करवाते हैं। ये है चार्ज पार्टिकल से निगेटिव ही ले लो, ये लो, यहां से एंट्री लिया, ठीक है, ये है निगेटिव चार्ज पार्टिकल और ये हमारा भी कुछ थीटा ले सकते हो, जैसे चाहे वैसे ले लो, लो थीटा ले लो, थीटा मत बोलो इसको, हाँ ठीक है चलो थीटा ही बोलो या अल्फा बोल लो, व्हाटएवर।
देखो ये वी है ना, वी अच्छा बी किधर है? अंदर, और ये वी है, तो वी क्रॉस बी इधर आएगा और उसके just opposite opposite F M आ जाएगा, तो एफ एम इधर आएगा, ये आएगा एफ एम का डायरेक्शन। अगर ये एफ एम आएगा तो जाहिर सी बात है कि सेंटर यहाँ आएगा, तो इस प्रकार से ये घूमेगा और ये घूम के निकलेगा। जाहिर सी बात है जब यहां पर ये निकल रहा होगा तो इसके परपेंडिकुलर होगा ये, ठीक आया ना, और अगेन ये we speed से निकल रहा होगा। अब गौर करिए, अब देखिए क्या हो रहा है, क्या रेडियस अभी भी यही आएगा? बिल्कुल यही आने वाला है। रेडियस के फॉर्मूले में कोई बदलाव नहीं है क्योंकि सब कुछ सेम है ना, सब कुछ सेम है, तो कैसे बदलाव आएगा, है कि नहीं है? उसके बाद देखो क्या है, टाइम पीरियड भी वही आएगा फॉर्मूला, क्योंकि उसमें भी कोई चेंज नहीं हो रहा। क्या टाइम पीरियड में क्या चेंज हो रहा है, वही है। लेकिन क्या इस रीजन के अंदर, इस फील्ड के अंदर इसने टी बाई टू समय तक रहा ये? नहीं। क्यों? क्योंकि आधी सर्किल नहीं पूरा किया, ये कुछ और पूरा किया है। कितना पूरा किया है देख लेते हैं। ये थीटा है, ये कितना हो गया 90 माइनस थीटा, ये कितना है 90 माइनस थीटा। अगर आप देखोगे ये है 2 थीटा, तो ये कितना बचा 2 पाई बाई में 2 पाई माइनस में 2 थीटा। यानी कि अगर ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा आएगा। देख लो ना, ये एफ एम है, ये वाली लाइन है, ये 90 माइनस थीटा, ये 90 माइनस थीटा। इस त्रिभुज को देखोगे अगर ऐसे बना हुआ है, देखो ये 90 माइनस थीटा अगर हो और ये 90 माइनस थीटा हो तो सन्नाटे में घर पे करना ये 2 थीटा आएगा। तो बाकी बचा हुआ एंगल कितना हो गया 2 पाई बाई में 2 थीटा। तो अब आपको देखना है कि ये आधा सर्किल ना करके उससे ज्यादा कर रहा है, तो टाइम पीरियड तो वही रहेगा, लेकिन जो टाइम इंटरवल है वो डिफरेंट आने वाला, वो ये नहीं आने वाला है जो पहले आया था। अब वो ये नहीं आएगा, गलत। कितने टाइम तक ये अंदर रहा, कितने टाइम तक अंदर रहा भाई, पूरा टाइम पीरियड टी है और पूरा एंगल 2 पाई है, तो टी बाई टू पाई समय लगा यूनिट एंगल के लिए। कितना एंगल तय किया है अंदर, अंदर तय किया है 2 पाई माइनस टू थीटा, ठीक। तो इतने समय तक ये अंदर रहा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? इस कैलकुलेशन में बहुत ज्यादा मत पड़िए, राइट। नीट के लेवल पे खास करके मैं बात कर रहा हूं आप लोगों से।
आपको इतना समझ लेना है कि ये जो बाउंड्री से, भाई और बहनों, ये जो बाउंड्री से जो एंगल बना रहा है ना, ये दिख रहा है आपको, यही तय करता है कि ये कितनी देर अंदर रहने वाला है। तो यहाँ से एक पॉइंट निकल के आया कि अगर कोई यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फ़ील्ड में चार्ज पार्टिकल की एंट्री होती है, अगर किसी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फ़ील्ड में चार्ज पार्टिकल की एंट्री होती है, तो उस मैग्नेटिक फ़ील्ड में कितनी देर वो चार्ज पार्टिकल रिसाइड करेगा, ये निर्भर करेगा कि उसके बाउंड्री से वो कितना एंगल बना रहा है। उसकी बाउंड्री से वो, अभी मैंने 90 पे लेके गए थे तो टी बाई टू किया था, है ना, किया था कि नहीं किया था? देखो ये देखो, इसके पहले वाले में किया था, है ना, हम लोगों ने ये कैलकुलेट किया था, ठीक। तो ये है, उसके बारे में पूरी चर्चा करी थी हम लोगों ने। अगर चार्ज पार्टिकल किसी और एंगल पे जा रहा है तो किसी और एंगल पे जाएगा। तो यहाँ एक बात लिखी हुई है कि time interval from above it is clear that time interval for which the charge particle stays in magnetic field depends upon angle with boundary of field at which it enter. यानी बाउंड्री से कितना एंगल बना रहा है उस पर निर्भर करेगा कि वो कितनी देर रहता है। ठीक, कोई समस्या, कोई दिक्कत की बात नहीं है। I hope आपके समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो हम लोगों ने इस केस के अंदर, केस टू के अंदर जहाँ सर्कुलर पाथ आया वहाँ रेडियस की चर्चा करी, टाइम पीरियड की चर्चा करी, उसके बाद किस तरीके से रेडियस को कंपेयर करता है करते हैं उसकी भी चर्चा करी, ओरिएंटेशन कैसा होगा उसकी चर्चा करी, हम लोगों ने चर्चा करी डेविएशन की, हम लोगों ने चर्चा करी कि कितना देर वो स्टे करेगा और किस सिचुएशन में वो स्टे करने वाला है। ठीक है, क्वेश्चन कराएँगे तो और क्लियर हो जाएगा, लेकिन फिलहाल थ्योरेटिकल पार्ट पे हैं हम लोग। अब हम आखिरी बात करने जा रहे हैं इस पर्टिकुलर केस की, है ना, 90 डिग्री वाले केस की। ठीक, यहाँ हम लोग बात करने वाले हैं भाई और बहनों। अब हम एक चार्ज पार्टिकल पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और मैग्नेटिक फ़ील्ड का कंबाइंड इफेक्ट पढ़ने वाले हैं। तो combined effect of combined effect of क्या, electric field and magnetic field. हम अलग अलग सिचुएशन लेंगे और ये देखेंगे कि इन सिचुएशन में चार्ज पार्टिकल का क्या अंजाम होगा। मैंने लॉरेंज फोर्स का जिक्र किया था, याद आ रहा है? क्या था बताओ? Q E F E plus में एफ एम, यस और नो? तो यहाँ से एफ क्या आया था? क्यू ई और प्लस में क्यू वी क्रॉस बी।
ठीक, क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो अलग-अलग सिचुएशन है, आपके मॉड्यूल में वो सिचुएशंस लिखी हुई है, मैं वहीं से उठाता हूं एक एक करके। जैसे सिचुएशन वन है, क्या कहता है देखो, कंबाइंड इफेक्ट है, ये एक चार्ज पार्टिकल है जो किसी रीजन में एंट्री करता है। कहता है अगर ई नहीं है और बी नहीं है रीजन में, मतलब कोई चार्ज पार्टिकल किसी रीजन में एंट्री कर रहा है, ना तो ई है ना तो बी है, तो जब ई नहीं और बी नहीं तो क्या होगा, पार्टिकल पे कोई फोर्स नहीं। अरे भैया इलेक्ट्रिक फील्ड भी नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं है, दोनों का फोर्स नहीं है। तो दोनों का अगर फोर्स नहीं होगा तो चार्ज पार्टिकल कैसे जाएगा, अनएक्सेलरेटेड जाएगा, अनडेविएटेड जाएगा, as there is no force on charge particle. Clear? ना वो एक्सेलरेट होगा ना वो डेविएट होगा, सीधे सीधे निकल जाएगा। दूसरा केस, अगर ई है पर बी नहीं है, ई है पर बी नहीं है, अगर बी नहीं है ई मौजूद है तो ई का तो फोर्स आएगा ना। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का जब फोर्स आता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स स्पीड को निश्चित बदलता है, ये बात मैं पहले ही बता चुका हूं। मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स कभी स्पीड नहीं बदलता है। अरे भाई शुरू में ही बात किया है, अरे हाँ या ना, इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स स्पीड निश्चित तौर से बदलेगा। Surely change speed of charge, that is motion of charge particle will surely be accelerated, but it is possible that the motion is undeviated. अच्छा मेरी बात को समझिए, जैसे मान लीजिए कि यहां पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगा हुआ है इस तरह से, अगर कोई चार्ज पार्टिकल इसी की डायरेक्शन में जा रहा है या अपोजिट जा रहा है तो ये अनडेविएटेड तो जाएगा, लेकिन यहां से जब यहां पहुंचेगा तो निश्चित तौर से इसकी स्पीड बदल चुकी होगी, यहां से यहां पहुंचेगा तो निश्चित तौर से इसकी स्पीड बदल चुकी होगी। स्पीड बिना बदले नहीं, मतलब स्पीड तो बदलेगा ही बदलेगा, लेकिन हो सकता है अनडेविएटेड जाए। और कब? जब ऐसा होगा। ये पॉसिबिलिटी है कि अनडेविएटेड जाए ई होने पर, गारंटी नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर ई ऐसे होता, सोच लो ई ऐसे होता और कोई चार्ज पार्टिकल इधर से एंट्री करेगा तब तो डेविएट कर जाएगा ना, पैराबोला पाथ हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, निगेटिव चार्ज। ठीक, याद आ रहा है? तो सिर्फ इस सिचुएशन में, इसीलिए यहां पर देखो लिखा हुआ है ये बात, ये बात देखो लिखी हुई है कि अगर ई है, ई not zero का मतलब ई है, ठीक है, ई है, बहुत क्लियर कट बात लिखी है, ई है, then electric field will surely change the speed of charge particle, that is motion of charge particle will surely be accelerated, but it is possible that motion is un-, it is possible लिखा है ना, देखो और उसकी सिचुएशन लिखी अगर चार्ज पार्टिकल जीरो डिग्री या 180 डिग्री पे जाता है। ठीक, कोई दर्द नहीं। सिचुएशन वन समझे, सिचुएशन टू समझे, सिचुएशन थ्री की बात कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है पर मैग्नेटिक फील्ड है तो ये पॉसिबल है कि मोशन अनएक्सेलरेटेड एंड अनडेविएटेड हो। देखो मेरी बात समझो आप फिर से, इस बार इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में कोई बातचीत नहीं होगी, इस बार बात होने वाली है मैग्नेटिक फील्ड की। तो मैग्नेटिक फील्ड अगर मौजूद है भाई और बहनों, 90 डिग्री पे अभी हम लेकर के गए थे तो वो डेविएट कर रहा था, सर्कुलर पाथ में जा रहा था, लेकिन 0 डिग्री या 180 डिग्री पे चार्ज पार्टिकल जाएगा तो क्या इस पे फोर्स लगेगा? नहीं। जब फोर्स ही नहीं लगेगा तो ना डेविएट होगा ना एक्सेलरेट होगा। लेकिन अगर इस सिचुएशन में ये चला जाएगा, जैसा कि हम लोग ले जा रहे थे, 90 डिग्री पर चार्ज पार्टिकल को ले गए थे, बॉल फेंके थे, तो डेविएट भी हुआ और अरे भैया इसके पास एक्सेलरेशन है कि नहीं है? सर्कुलर पाथ पे घूम रहा है तो एक्सेलरेशन है ना, ठीक। तो ये संभव है कि बी हो पर ना एक्सेलरेशन हो ना डेविएशन, ये पॉसिबल है, गारंटी नहीं है। ये यहां कहां है? यहां है, यहां नहीं है। यहां एक्सेलरेशन भी है, डेविएशन भी है, ना यहां एक्सेलरेशन है ना ये डेविएशन है, तो पॉसिबिलिटी है। That is why sentence use किया। जरा गौर करिएगा बहुत आराम से, अच्छे से देखिएगा क्या कहता है। If B है अगर, it is possible, it is ये पॉसिबल है कि मोशन अनएक्सेलरेटेड अनडेविएटेड हो अगर मैग्नेटिक फील्ड चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी से जीरो या 180 डिग्री पे मौजूद हो। ठीक, तो ई और बी के अलग-अलग कॉम्बिनेशन को पढ़ा, अब फाइनल कॉम्बिनेशन पढ़ना है, चौथा कॉम्बिनेशन। ई भी है और बी भी है, ई भी है और बी भी है। अब मेरी बात सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, यहां समझा दूं फिर सेंटेंस पढ़ाता हूं। देखिए एक बात श्योर है कि अगर ई भी है और बी भी है तो ई का भी फोर्स आएगा और बी का भी फोर्स आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? देखो क्यू और अच्छा, ऐसा हो सकता है क्या कि ई और बी इक्वल एंड अपोजिट हो जाए? ई और बी, एफ ई और एफ एम, मतलब ई और बी का जो फोर्स है, एफ ई और एफ एम, ई और बी नहीं, एफ ई और एफ एम, एफ ई और एफ एम इक्वल और अपोजिट हो जाए, कुछ ऐसी सेटिंग कर डालें, कुछ ऐसा माहौल बना डालें, कुछ ऐसी सिचुएशन बना डालें कि ई और बी क्या हो जाए, सेम हो, एफ ई और एफ एम सेम हो जाए, इक्वल हो जाए, अपोजिट हो जाए, तो नेट फोर्स जीरो हो जाए। हाँ या ना? सिंपल है, एफ ई और एफ एम इक्वल हो जाए तो नेट फोर्स क्या हो जाएगा, इक्वल एंड अपोजिट, तो नेट फोर्स जीरो। आइए देखते हैं सेटिंग, सेटिंग देखो, देखो ध्यान से देखना।
ऑल राइट, सबसे पहले मैं बनाता हूं मैग्नेटिक फील्ड। ये लो, ये है मैग्नेटिक फील्ड, ये है चार्ज पार्टिकल। कौन सा लें, निगेटिव ले लें, पॉजिटिव ले लें, जो मन करे ले लो, पॉजिटिव ले लो, लो। और आपने यहां पर स्पीड दिया v, समझो वी बी के पर, ये मैं सिचुएशन ला रहा हूं जब इस एफ को जीरो करना है मुझे, मेरा मन है कि मैं इसे जीरो करूं, यानी चार्ज पार्टिकल जा रहा है, नेट फोर्स उस पर जीरो है, जबकि ई भी मौजूद है, बी भी मौजूद है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी मौजूद है, मैग्नेटिक फील्ड भी मौजूद है। Let's see, B अंदर है, दिख रहा होगा आप लोगों को, ये वी है, एफ एम लगेगा, लगे नहीं लगेगा, जल्दी बताओ, लगेगा, किधर लगेगा? वी ऐसे है, बी अंदर है, V B, V cross B ऊपर की तरफ खट से, तो एक फोर्स आएगा कि नहीं आएगा? विदाउट एनी डाउट। ये लो एफ एम, कितना आएगा F M? Q E B, क्योंकि थीटा तो 90 डिग्री है, ठीक, राइट। अब क्या हुआ, अब, अब क्या होगा, यहां पर बी ही थोड़ी मौजूद है, ई भी मौजूद है। मान लो ई नीचे है, यूनिफॉर्म है ई, ई नीचे, ई अगर नीचे है तो इस पे एफ ई किधर लगेगा, नीचे की ओर ही तो लगेगा। क्यों? पॉजिटिव चार्ज पर फील्ड की डायरेक्शन में फोर्स लगता है। कितना फोर्स लगेगा? क्यू इंटू में ई। हुआ कि नहीं हुआ? हम सेटलमेंट कर रहे हैं अपना, बी इनवर्ड, we ऐसे और ई नीचे। तो इसके ऊपर अगर हमने ऐसा इत्तेफाक बना दिया, ये दोनों बराबर हो गए, तो नेट फोर्स क्या हो गया? जीरो। और नेट फोर्स जीरो अगर हो गया तो अनएक्सेलरेटेड जाएगा और अनडेविएटेड जाएगा, यानी बिल्कुल सीधे सीधे निकल जाएगा बिना एक्सेलरेट हुए, है ना? समझ में आ रहा है कि नहीं? यानी कि एफ ई बराबर में क्या हो गया है, एफ एम हो गया है। एफ ई मतलब क्यू ई, क्यू ई, और ये क्या है, Q V B. Q Q cancel, V बराबर कितना हो गया, ई बाई बी। ये फार्मूले पर डायरेक्ट सवाल भी पूछता है, लेकिन सिचुएशन याद रखना है कि ये फार्मूला कब लगता है। जब एक चार्ज पार्टिकल ऐसे रीजन से गुजरे, ऐसे क्षेत्र से गुजरे, ऐसे इलाके से गुजरे जहां ई भी हो, बी भी हो, लेकिन अनएक्सेलरेटेड हो, अनडेविएटेड हो, इसका मतलब स्पीड ई बाई बी के बराबर होगी। ये हम वहीं से तो लेके आए हैं, तो क्या सिचुएशन है कि ई भी हो बी भी हो, ई भी हो बी भी हो, पर अनएक्सेलरेटेड जाए, नेट फोर्स जीरो। ऐसा कब होगा? ऐसा तब होगा जब ई और बी एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे। किधर कैसे होंगे? ई और बी एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे and V is perpendicular to vector E cross B. ये ध्यान रखिएगा, ये शर्त है। अभी देखो दिखाते हैं कैसे। ई नीचे है, बी है, ठीक, ई और बी, ई क्रॉस बी करो, इधर है कि नहीं वेलोसिटी, तो velocity must be along E cross B, ठीक है, सॉरी we, we perpendicular लिख रहा हूं, वी का डायरेक्शन अलोंग होना चाहिए, परपेंडिकुलर नहीं भाई बहनों, ई क्रॉस बी के अलोंग होना चाहिए, ई क्रॉस बी के along, not perpendicular. V should along E cross B, यानी वी ई बी तीनों परपेंडिकुलर हो और वी ई क्रॉस बी की डायरेक्शन में हो। अगर ऐसा मिल गया, आपने ऐसी सेटिंग कर डाली कि वी ई और बी के रेशियो के बराबर है, तो अनएक्सेलरेटेड अनडेविएटेड। दो शर्तें हैं, पहली शर्त वी ई क्रॉस बी के परपेंडिकुलर हो और वी की वैल्यू ई बाई बी के बराबर हो तो अनएक्सेलरेटेड जाएगा। यानी यह संभव है कि एक जगह ई भी लगा हो और बी भी लगा हो और चार्ज पार्टिकल अनएक्सेलरेटेड या अनडेविएटेड जाए। आइए मैं इसको मॉड्यूल में दिखाता हूं, आपके समझ में आएगा। ये देखो, अगर ई और B, then it is E भी है बी भी है, then possible that charge particle unaccelerated and undeviated जाए। अगर ई और बी एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो और चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी ई क्रॉस बी की डायरेक्शन में हो। समझ में आ गया? यही शर्त है कि ई और बी एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो और charge particle E cross B की डायरेक्शन में हो। ठीक, ये जगह देखो खाली है, यहां पर खाली है ना, पेज नंबर 57 पे। इस जगह में आप ये वाला फिगर बना लीजिए, ये वाला फिगर। जो लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले लीजिए, नहीं ये फिगर वहां पर बनेगा। ठीक है, बना लिया होगा I hope आपने जी। और यहां पर v की वैल्यू को दिखाया गया है, v बराबर E by B। ठीक, तो ये सारे डिस्कशन जो थे वो हमने कर डाले। किस एंगल पे भैया? हम लोग ट्रेजेक्ट्री पढ़ रहे थे, ट्रेजेक्ट्री में केस वन था जब एंगल जीरो डिग्री या 180 डिग्री था तो अनडेविएटेड गया, समझ में आ गया। उसमें हम लोगों ने रेडियस निकाला, टाइम पीरियड निकाला, तमाम तरह की बातें करी, रेडियस का कंपैरिजन किया, टाइम पीरियड का कंपैरिजन किया, ओरिएंटेशन बताया मैंने, डेविएशन बताया मैंने, मैंने आपको बहुत सी चीजें इसमें बता दी हैं। ठीक है, और ये डिस्कशन भी कर डाला, अलग अलग सिचुएशन लिया, ठीक। अब यहाँ पर आपके सामने केस थर्ड आ रहा है, जब एंगल 0 डिग्री ना हो, 90 डिग्री ना हो, 180 डिग्री ना हो, कोई और एंगल पे अगर चार्ज पार्टिकल, ये जो सारा हंगामा हो रहा था ये 90 डिग्री पे हो रहा था, 0 डिग्री और 180 डिग्री पे तो कोई फोर्स ही नहीं लग रहा था, अनएक्सेलरेटेड अनडेविएटेड। 90 डिग्री पे circular path, uniform circular motion हुआ। अगर 0, 180, 90 ना हो, कोई और एंगल हो तो क्या होगा, जरा गौर करिएगा, थोड़ा समझिएगा, ठीक। 90 डिग्री वाला केस याद है, सर्कुलर पाथ प्रोवाइड हो जाएगा, रेडियस आपको याद है, सब कुछ याद है। चलिए यहां मैं आपके सामने सिचुएशन बनाता हूं ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। ऑल राइट, चलिए बनाते हैं। यहां पर ये एक्स एक्सिस है, ये वाई, ये केस थर्ड है भाई, we are going to discuss case third, जहां पर थीटा 0, 90, 180 के अलावा कुछ और है, और ये जेड एक्सिस है, ठीक। हो सकता है आज का वीडियो कुछ थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन टॉपिक समाप्त करना है। मैग्नेटिक फील्ड मान लीजिए यू लगी हुई है वाई एक्सिस पे, और एक चार्ज पार्टिकल है भाई और बहनों, माइनस प्लस जो भी मान लो what ever, और वो बी से कुछ एंगल पे एंट्री करता है थीटा पर। तो what is going to happen समझिएगा। अब मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ कुछ डंडियों की मदद से, कुछ लकड़ियों की मदद से, ठीक। देखिए यहाँ पर ये मैग्नेटिक फील्ड है ऊपर की तरफ, ऑलराइट, ये समझिएगा ये मैग्नेटिक फील्ड है। चार्ज पार्टिकल ऐसे लगा हुआ, चार्ज पार्टिकल एंट्री करता है यूँ। अब ये एंगल कितना है, वी और बी के बीच का एंगल है, अरे थीटा, ना तो ये जीरो है, ना तो ये 90 है, ना तो ये 180 है, ये कुछ भी है, 30 60 जो भी हो, एंट्री करता है, समझिएगा। और बी किधर है, ऊपर की ओर, इसी फिगर से मैच करा रहा हूं मैं। इस वी का एक कंपोनेंट कर लीजिए we cos theta, और एक कंपोनेंट कर लीजिए we sine theta, तो आप वी को भूल जाइए। यानी वी किसी एंगल पे एंट्री किया था और हमने क्या किया, वी का दो कंपोनेंट करवा दिया, ठीक, वी का दो कंपोनेंट करवा दिया, ठीक। चलो थोड़ा 90 डिग्री ना भी दिखे तो मान लेना, ये एक कंपोनेंट, ये वी था, वी का एक कंपोनेंट करा दिया इधर we cos theta और इधर we sine theta. अरे वी था ना ये, तो एक कंपोनेंट इधर आया we cos theta और एक इधर we sine theta, ठीक। We cos theta अगर आप देख पा रहे हो तो बी की डायरेक्शन में है मैग्नेटिक फील्ड, और we sine theta B के परपेंडिकुलर है।
यानी इस चार्ज पार्टिकल के पास अगर देखा जाए तो दो दो वेलोसिटी हम कहेंगे। एक वेलोसिटी है जो मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग है और एक वेलोसिटी है जो मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है। ठीक है, ये लो, एक मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग है और एक मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है, एक ही वेलोसिटी, पर हम अपनी सुविधा के लिए हमने इस फोर्स, इस वेलोसिटी को दो हिस्सों में बांट दिया, एक v cos theta और एक v sin theta. तो अब हम v को भूल जाएं, v नहीं है मान लो। अब जो भी बात होगी वो बात v cos theta और v sin theta से होगी। यानी इस चार्ज पार्टिकल को v cos theta कहता है कि तुम ऊपर चलो, चार्ज पार्टिकल है कहता है चलो तुम ऊपर, v sin theta कहता है तुम इधर चलो। अब ध्यान से सुनिए, ये जो b है इसका इफेक्ट किस पे आएगा? V sin theta पे आएगा या v cos theta पे आएगा? V sin theta पे आएगा, v cos theta पे असर नहीं आएगा। क्यों? जो वेलोसिटी b के अलोंग होती है, याद करिए, जो वेलोसिटी b के अलोंग होती है उस पे b कोई प्रभाव नहीं डालता है। B का असर उस वेलोसिटी पर, b मैग्नेटिक फील्ड का असर उस वेलोसिटी पे नहीं होगा जो उसकी डायरेक्शन में होगी। तो v cos theta b की डायरेक्शन में है, तो इस पे कोई असर नहीं पड़ेगा। यानी चार्ज पार्टिकल के पास ये वाली स्पीड चेंज, ये वाला कंपोनेंट चेंज नहीं होगा, ये कंपोनेंट इस चार्ज पार्टिकल का चेंज नहीं होगा। यानी ये कंपोनेंट चार्ज पार्टिकल से कहेगा कि हम तुमको ऊपर लेके चलेंगे, अब भी हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, बी हमारा बाल बांका नहीं करेगा। लेकिन बेचारा ये जो v sin theta है उसके ऊपर तो ये फोर्स लगा देगा। क्यों? 90 डिग्री पे है। अभी अभी पढ़ के आए हो केस टू से आप कि भैया अगर चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर होती है तो वो चार्ज पार्टिकल को सर्कुलर पाथ पे घुमा देगा। तो v sin theta के ऊपर b का इफेक्ट आएगा, v cos theta के ऊपर इफेक्ट नहीं आएगा। तो charge particle v cos theta की वजह से ऊपर जाएगा और v sin theta की वजह से गोल घूमेगा। तो रिजल्ट क्या होगा? गोल घूमेगा ऊपर जाएगा, गोल घूमेगा ऊपर जाएगा, गोल घूमेगा ऊपर जाएगा। तो जरा सा गोल घुमाइए और ऊपर ले जाइए। जब गोल घुमाएंगे और ऊपर ले जाएंगे तो ये बन के तैयार होगा एक हेलिक्स, यानी पाथ कैसा हो जाएगा? हेलिकल हो जाएगा। सब मिट विट गया, बनाना पड़ेगा। चलो अच्छा बना देते हैं फिर से। अच्छा रुको, बस यहीं तक है। लो चलो कोई बात नहीं, बना ही।
ठीक, v का दो कंपोनेंट आ जाएगा, एक ये आएगा v cos theta और इधर आएगा v sin theta. और एज अ रिजल्ट क्या होने वाला है, एज अ रिजल्ट ये घूमेगा और ऊपर जाएगा, घूमेगा और तो पाथ कैसा बन गया, हेलिकल। ऊपर कौन ले जा रहा है, v cos theta. गोल कौन घुमा रहा है, v sin theta. ठीक बात है। जब यहाँ से मान लो चला और एक बार जब चकरी मार दिया होगा तो कुछ ऊपर चला गया ना, ये कुछ ऊपर जाएगा नहीं जाएगा, बिल्कुल जाएगा। ठीक, क्लियर। एक बार चकरी मारेगा, ये ऊपर कौन ले जा रहा है, v cos theta, और गोल कौन घुमा रहा है, v sin theta. तो सबसे पहले इस हेलिक्स का रेडियस निकालोगे, क्या निकालेंगे, रेडियस, रेडियस ऑफ हेलिक्स। तो जब रेडियस कर लोगे तो M V by Q B आता है ना, तो एम वी की जगह M V sine theta by Q B आएगा। समझिएगा क्यों, क्योंकि घुमाने के लिए, गोल चक्कर लगाने के लिए कौन जिम्मेदार है, v sine theta. ठीक बात है, तो v sine theta अगर जिम्मेदार है तो रेडियस ये हो गया। रेडियस के बाद टाइम पीरियड, यानी एक चक्कर घूमने में कितना टाइम लगा, इसका मतलब यहाँ से यहाँ पहुँचने में कितना टाइम लगा, टाइम पीरियड क्या होता है बताओ, formula two pi R by में v sine theta लेंगे, फिर वही बात है, समय बराबर दूरी बट्टा चाल। तो एक चक्कर लगाया टू पाई are, और किसकी वजह से, v sine theta की वजह से, तो two pi R by v sine theta करेंगे। ठीक है, अरे गोल घुमाने के लिए जो जिम्मेदार है उसी से हम टाइम पीरियड निकाल रहे हैं। गोल घुमाने के लिए कौन सा कंपोनेंट जिम्मेदार है, v sine theta, और v sine theta से हम कैलकुलेट करते हैं। चलो कैलकुलेट करो, तो टू पाई बाई में v sine theta और आर की value M V sine theta by में क्यू बी, तो v sine theta से v sine theta चला गया, तो T time period is equal to two pi M by Q B. अरे भैया फार्मूला तो इसका भी वही आया है जो वहाँ आया था, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई समस्या नहीं है। ठीक है, कोई समस्या नहीं है। तो रेडियस निकाल लिया और टाइम पीरियड निकाल लिया। उसके बाद जो ये एक चक्कर में कुछ ऊपर चला जाता है, इसको हम कहते हैं पिच। क्या कहते हैं, पिच। आप लोगों ने पिच का वर्ड का नाम स्क्रू गेज में सुना होगा, वहाँ सुना होगा कि एक बार घुमाने से जितना लीनियर डिस्प्लेसमेंट हो जाता है उसी को हम पिच कहते हैं। तो यहाँ पर भी एक बार घूमने से जितना लीनियर डिस्प्लेसमेंट होता है उसको हम पिच कहते हैं। और पिच के लिए जिम्मेदार कौन है, v cos theta.
अरे भैया ऊपर कौन ले जा रहा है? We cos theta. कितने टाइम में ले जा रहा है? एक टाइम पीरियड में। तो आपको ये दूरी निकालना है, तो दूरी बराबर चाल गुणे समय, एक चक्कर का समय। चाल कौन लोगे? We cos theta लोगे। तो भाई और बहनों, मैं यहाँ पर पिच निकालने जा रहा हूँ आपकी मदद से। मैं आपको यहाँ पर पिच बताने जा रहा हूँ। पिच बराबर आएगा we cos theta into में टी। कोई दिक्कत? पिच जो आने वाला है वो कितना आएगा? We cos theta into में टी, क्योंकि ऊपर ले जाने वाला we cos theta. आगे बढ़ते हैं भाई और बहनों, और एक और चीज समझते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। ये जो पिच है ये सेंटर पे कुछ एंगल बनाता है, इस एंगल को कहते हैं एंगल ऑफ हेलिक्स। ध्यान से समझिएगा, जब यहाँ से ऐसे ऊपर उठा तो ये कुछ ऊपर चला गया कि नहीं ऊपर चला गया, सोचिए। और ये जो ऊपर है ये सेंटर पे कुछ एंगल बना रहा है, उसी को कहते हैं एंगल ऑफ हेलिक्स। रेडियस मान लीजिए कि आर है, रेडियस are है, तो ये एंगल ऑफ हेलिक्स कैसे निकलेगा? एंगल ऑफ हेलिक्स निकलेगा एंगल बराबर आर्क अपॉन रेडियस, यानी अल्फा बराबर पी बाई are. तो अगर आपसे कहा जाए कि आप एंगल ऑफ हेलिक्स निकालिए, एंगल ऑफ हेलिक्स, ठीक, that is alpha, alpha बराबर आएगा पी बाई में आर। ये सुनो, सिंपल है, alpha is equal to P by में आर, ठीक। तो आपको रेडियस बता दिया, आपको टाइम पीरियड बता दिया, आपको पिच बता दिया, आपको एंगल ऑफ हेलिक्स बता दिया। तो आप समझ चुके होंगे कि अगर आप किसी अन्य एंगल पर लेकर के जाएँगे तो वी जो है वो मैग्नेटिक फील्ड से अगर कोई एंगल बनाएगा तो एक कंपोनेंट ऊपर ले जाएगा या मतलब लीनियर डिस्प्लेसमेंट कराएगा और एक इसको सर्कुलर पाथ पे घुमाएगा। एज ए रिजल्ट ये हेलिकल पाथ पे जाने वाला है। तो मॉड्यूल में आपके सामने मैं बता दे रहा हूँ, वो भी देखिए लिखा हुआ है, case third, if the charge particle in magnetic field other than 0 90 180 component V cos theta will not be affected by magnetic field as it is in the direction of magnetic field. Due to this component, charge particle move linearly. Since V sin theta is perpendicular to magnetic field, therefore due to this component the charge particle moves on circular path. As a result, about two motion, the charge particle move on helical path. कैसे पाथ में जाते हैं? हेलिकल पाथ पे। ये रेडियस निकाला, टाइम पीरियड निकाला, पिच निकाला और एंगल निकाल लिया। ठीक, यहाँ पर देखो एक जगह खाली है आप लोगों के मॉड्यूल में, खाली होगी निश्चित तौर से। आप ये वाला डायग्राम बना लीजिए ताकि ये कंप्लीट हो, ये डायग्राम बना लीजिए, ठीक है।
ठीक है। तो हम लोगों ने, I hope आपने इसे बना लिया होगा, तो हम लोगों ने इस टॉपिक में फोर्स ऑन चार्ज पार्टिकल वाले टॉपिक में क्या-क्या चीजें पढ़ी हैं उसको मैं फिर से एक बार ही रिवाइज कर दे रहा हूं ताकि आपको याद आ जाए। सबसे पहले हमने पढ़ा फोर्स कितना लगता है, Q V B sine theta. फिर हमने पढ़ा इस फोर्स की क्या-क्या खूबियां थी, वो सब बात की हमने कि स्पीड नहीं बदलता, काइनेटिक एनर्जी नहीं बदलता, फला चिला ढमाका सबसे। उसके बाद हमने ट्रेजेक्ट्री पढ़ी, क्या पाथ आएगा। केस वन लिया, zero degree one eighty degree पे स्ट्रेट लाइन, नाइन्टी डिग्री पे हमने केस टू बनाया, सर्कुलर पाथ आया, सर्कुलर पाथ के में हमने तमाम डिस्कशंस किए और उसके बाद हमने जीरो नाइन्टी वन एट्टी के अलावा किसी और एंगल पे पढ़ाई करी तो हमें पाथ पता चला कि हेलिकल है। ठीक है, तो ये सारी कहानी फोर्स ऑन चार्ज पार्टिकल के बारे में आपसे मैंने चर्चा की। इस पे कुछ क्वेश्चंस हैं, अगला जो लेक्चर आपका मैं लेने वाला हूं उसमें क्वेश्चंस मैं पहले करा दूंगा, फिर फोर्स ऑन वायर पे हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है, पहले कुछ क्वेश्चन होंगे, पांच दस क्वेश्चंस करा देंगे, जैसे थोड़ा आपको इस टॉपिक पे और आपकी अच्छी पकड़ बन जाए, और फिर उसके बाद हम लोग अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो अगले वीडियो तक इंतजार करिए, इसको रिवाइज कर लीजिए, घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, पढ़ाई करते रहिए, पढ़ाई डिसकंटिन्यू मत करिएगा। Thank you, thank you very much.